हेलो दोस्तो कैसे आप उम्मिद करता हूँ कि आप ठेक और सही सलामत ही होंगे तो दोस्तो इस वीडियो में SBI किसवक बेंकिंग क्या है SBI किसवक बेंकिंग का खाटा कैसे उपन करवाना है और इसे हम कैसे कमाई कर सकते है और इस bank खाटे को उपन करने के लिए जो जरूरी document है उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे तो दोस्तो चलिए SBI किसक banking के बारे में जानते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम जानते हैं कि किसक banking क्या है तो दोस्तो यहाई account इस समय में खुलना बहुत फाइडा कारक होता है क्योंकि आपको इसमें customer को दुनने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आप जिस bank का किसक खाटा खुलवाते हैं उस bank में पहले से ही बहुत सारे customer जुड़े हुए होते हैं इसलिए आपका काम बहुत आसन बन जाता है किसक bank एक प्रकार का mini bank कहलाता है जैसे ही आप इस तरह mini bank यानि किसक bank को open करते हैं तो आपके पास automatic customer आने लगते हैं तो दोस्तो ऐसा होते ही आपका profit बढ़ने लगता है वहाँ कैसे profit बढ़ता है वो मैं आपको थोड़ी देर बात बताऊंगा तो दोस्तो आपको इसमें एक लाप यहाँ भी मिलता है कि आपको किसक bank को खुलने के लिए कई और जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप इसे किसी भी दुकान में खुल सकते हैं अब जानते हैं कि किसक bank खाटा कैसे खुल सकते हैं तो दोस्तो किसक bank के बहुत सारे नाम होते हैं जैसे कि CSP यानि Customer Service Point, Mini Bank, किसक bank आदी आदी तो दोस्तो अगर आपको यहाँ नाम नहीं मालुम होगे तो आपको बहुत ही confusion होगा आपको यहाँ सभी नाम सुनकर हैरान नहीं होना है क्योंकि यहाँ सब नाम एक ही है तो दोस्तो चलिए आप जानते हैं कि किसक bank अकाउन ओपन कैसे कर सकते हैं तो दोस्तो यहाँ किसक bank खुलने के लिए आपको उस bank में जाना है आपको उससे investment qualification के बारे में भी पूछ लेना है यहाँ सब कुछ जानने के बाद अगर bank manager आपको किसोक bank यानी mini bank खुलने की permission देज देता है तो आपको manager के द्वारा username और password दिया जाएगा यहाँ username और password को इस्तेमाल करके आप किसोक bank यानी mini bank चला सकते हैं और आपको एक खुशी के बाद बता लूँ कि जब आपको यहाँ सारी permission मिल जाती है तो आपको सहायता के टौर पर कुछ पैसे भी दिये जाएंगे ऐसा इसलिए करते हैं कि आप अपने किसोक bank यानी mini bank को कैसे खुला जा सकता है और किसोक banking क्या होता है तो दोस्तो अब जानते हैं कि SBI किसोक banking online apply कैसे कर सकते हैं तो दोस्तो जैसे कि आप सबको मालूम ही होगा आजकल हर काम चाहे वो बड़ा हो या छोता लेकिन online हो गया है लेकिन मैं आपको बता दू कि आप किसोक banking के लिए online apply नहीं कर सकते आपको इस कार्य के लिए online form नहीं बढ़ना है क्योंकि इसकी permission आपको नहीं दी जाती किसोक banking के लिए आपको अपनी नजदी की bank के branch में जाकर ही करना पड़ेगा जब आप banking मुलाकत लेटे हैं और आपको manager permission दे देता है तो आपको bank manager एक form देता है फिर आपको वो form बढ़के और बटाये गए document के साथ उसे जमा कर देना है इसके बाद आपको किसोक banking खुलने की अनुमटी दी जाती है तो दोस्तो इस तरह से आप किसोक bank के लिए apply कर सकते हैं जैसे कि आप सबको मालूम होगा कि आजकल हर बड़ी company ऐसा price करती है कि उनकी customer को अच्छी स से अच्छी सेवा मिले इसलिए आजकल बाजर में ऐसी बहुत सारी कंपनिया है जो आपको बहुत सारी बैंक की किसोक banking प्रोवाइड करती है लेकिन इन में से कई कंपनी फरजी भी होती है तो आप सोच समझ कर और थोड़ा ध्यान से apply करना चाहिए तो दोस्तो आप जानते कर रहा है उससे अपने आपको identify करना होगा SBI किसोक banking के लिए apply करने के लिए दसवी तथा बारवी की माक्सिट की जरूरत परती है क्योंकि आपको इसके जरिये आपके identify कार को verify किया जाता है इसके अलावा customer की fingerprint की जरूरत परती है इससे ही उस व्यक्ति को identify किया जाता है इस आपके मन में सवाल आया होगा कि इसमें कैसे मिलता है तो इसमें आपको हर एक bank से commission दिया जाता है जैसे कि आपने SBI किस्वक banking को सरूर किया है तो आपको एक saving account यानि budget खाटा खोलने के लिए 10 रुपिय का commission मिलता है वैसे तो अलग-अलग कारिये के लिए अलग-अलग commission को take किया होता है उसी प्रकार से आपको commission दिया जाता है ज जिस किसी bank का किस्वक account खोलाते हैं उस bank के commission के बारे में पहले से ही जान ले क्योंकि सभी bank की commission की रखम अलग-अलग होती है तो अब जानते हैं कि SBI किस्वक banking account balance के बारे में तो अजकर सरकार के द्वारा students यानि छात्रों को साही करने के लिए कुछ पैसे scholarship के रुप में दि जरुरी document और उस person की fingerprint लेनी होगी और यहां सारी चीज़े collect करके आपको bank को दे देनी है उसके बाद bank यहां सभी detail को check करके account को approve करता है तो जोस्तों अब जानते हैं कि SBI किस्वक banking में पैसे को जमा या फिर निकालने की limit के बारे में तो जैसे कि आपको एक दिन में 10,000 निक को ही आप जमा करवा सकते हैं तो दोस्तों इसके साथ IFC code क्या होता है वह भी जान लेते हैं तो दोस्ता IFC code का पूरा नाम Indian financial system code होता है यहां एक bank को identify करने का number होता है यहां number 11 digit का होता है जिसमें कुछ number 1 digit और कुछ alpha digit आते है IFC को alpha number 1 code भी कहा जाता है यहां code RBI यानि Reserve Bank of India से identify किया जाता है और उसका उप्योग payment और transfer करने के लिए किया जाता है जैसे कि NFT और RTGS में bank को identify करने के लिए यहां code इस्तेमाल बनता है तो दोस्तों अब SBI किसोग banking की service के बारे में जानते हैं तो दोस्तों ज्यादा तर किसो पोड़ी कम service मिलती है जैसे कि cash withdrawal यानि पैसे को निकालना और account opening यानि नया खाटा खुलवाना money transfer यानि पैसे को transfer करना और cash deposit यानि पैसे को जमा करवाना तो दोस्तों किसोग banking के लिए जो ज़रूरी उप्योगी साधन है उसके बारे में चर्चा करते हैं तो दोस्तों इसके रखने के लिए safe locker तो दोस्तों अब SBI किसोग banking के फाइड़ी के बारे में जानते हैं तो दोस्तों कई area में केवल एक bank ही होती है जिससे आपको गंटों तक line में खड़ा रहना पड़ता है लेकिन किसोग banking के बाद यहाँ एक फाइड़ा होता है कि इसमें आपको कई सारे का या slow service के कारण bank में account नहीं खुलवाते जिससे bank के customer भी नहीं बढ़ते अगर वहाँ किसोग banking की सेवा दी जाए तो banking का career टेस बन जाता है बैंक के customer भी बढ़ जाते है तो यहाँ एक सबसे बड़ा फाइड़ा किसोग banking कारता है जैसे कि आप सबको मालम होगा कि bank में बहुत जड़ा भीर और लंबी लाइन के कारण कई लोगों को banking की सेवा नहीं मिलती अगर मिलती भी है तो अच्छी सेवा नहीं मिलती लेकिन किसोग banking के कारण सभी customer को बढ़िया सेवा दी जा सकती है और जहाँ पर bank की सेवा नहीं पहुंचती है वहाँ पर किसोग banking के द्वारा भी हम सर्विस दे सकते हैं तो दोस्तों सबसे बड़ा फाइडा यह है कि यहाँ पैसे क्रिमाने का बैटरिंग तरीका है कई लोग ऐसे होते हैं जिसके पास कोई काम नहीं होता लेकिन वह लोग काम करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे अच्छा और लगकारी कारिया यहाँ चाहिए और उसका पासिंग सर्थिकेत होना चाहिए आवेडिन करता कि उम्रा 18 वरस या उससे ज्यादा होनी जरूरी है जो व्यक्ति किसक बेंकिंग खुलवाना चाहते हैं वहाँ व्यक्ति उसी एरिया का होना चाहिए किसक बेंकिंग यानि CSP कॉस्टमर सर्विस पॉइंट को सरु करने के लिए आपके पास जगा होनी बहुत जरूरी है तो दोस्तो SBI किसक बेंकिंग के बारे में ज्यादा माहिटी प्राप्ट करने के लिए हमारे वेबसाइट की पोस्ट पर आप पढ़ सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वही से आप और कई नई जनकारी है के बारे में जान सकते हैं तो दोस्तो उम्मिट करता हूँ कि आपको यहाँ SBI किसक बेंकिंग की जनकारी पसंद आई होगी और आपको इसमें से काफी सारी महात्वापुन जनकारी भी प्राप्ट हुई होगी यदि आपको कोई प्रसना है तो आप और इस तरह की नई नई जनकारी या जनने को पसंद है तो इस चैनल को सब्स्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ओन कर लिजिगा ताकि नई जनकारी के साथ नई वीडियो आने पर आपको तुरहन मिल सके आपका धन्यवाद